नमस्कार, मैं हूं प्रिया, आपका स्वागत है Bihari news में। चलिए जानते हैं देश विदेश की ग्यारह प्रमुख खबरों को। covid नाइनटीन के बढ़ते माहौल के बीच प्रधानमंत्री narendra modi सभी मुख्यमंत्रियों के साथ करेंगे बैठक। covid नाइनटीन के मामले लगातार बढ़ते जा रहे हैं। हर दिन लगभग दस हजार से ज्यादा मामले देखने को मिल रहे हैं, जिसको लेकर प्रधानमंत्री narendra modi एक बार फिर से सभी राज्यों के मुख्यमंत्रियों के साथ बातचीत करने वाले हैं। खबरों की माने तो प्रधानमंत्री वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से मुख्यमंत्रियों के साथ सोलह और सत्रह जून को संवाद करने वाले हैं। अधिकारियों की माने तो प्रधानमंत्री मोदी के साथ मुख्यमंत्रियों की बैठक को दो स्लॉट में किया जाएगा, जहां पर प्रधानमंत्री सभी मुख्यमंत्रियों से covid नाइनटीन के माहौल में उठाए जा रहे कदमों के बारे में चर्चा करेंगे। साथ ही अनलॉक वन लागू किए जाने की भी समीक्षा की जाएगी। जानकारों की माने तो मुख्यमंत्रियों से चर्चा के बाद केंद्र सरकार कुछ और बड़े फैसले ले सकती है। वहीं आपको बता दें, भारत में covid नाइनटीन के मामले लगातार बढ़ते जा रहे हैं। अब तक भारत में संक्रमितों की संख्या तीन लाख से ज्यादा हो चुकी है। भारत में covid नाइनटीन से ठीक होने वालों की संख्या बढ़ी। देश में covid नाइनटीन के मामले पर चौबीस घंटे में अगर देखा जाए तो बहुत तेजी से बढ़ोतरी देखने को मिली है। स्वास्थ्य विभाग की तरफ से जारी किए गए आंकड़ों के अनुसार बीते चौबीस घंटे में covid नाइनटीन से प्रभावित व्यक्तियों की संख्या ग्यारह हजार चार सौ अंठावन दर्ज की गई है, जिसकी वजह से सरकार की परेशानी और ज्यादा बढ़ गई है। वहीं चौबीस घंटे में तीन सौ छियासी लोगों की जान जा चुकी है। हालांकि जहां एक तरफ covid नाइनटीन के मामले लगातार बढ़ते जा रहे हैं, वहीं दूसरी तरफ इससे ठीक होने वालों की संख्या में भी इजाफा देखा गया है। भारत में लोगों के स्वस्थ होने की दर उनचास दशमलव चार सात फीसदी दर्ज की गई है, जिसके परिणाम स्वरूप देश में अब तक एक लाख चौवन हजार तीन सौ तीस लोग पूरी तरीके से इससे ठीक हो चुके हैं। वहीं फिलहाल भारत में सक्रिय मामलों की बात करें तो अब तक इससे एक लाख पैंतालीस हजार सात सौ अस्सी लोग प्रभावित हैं। वहीं covid नाइनटीन के बढ़ते मामलों की बात करें तो दिल्ली सरकार की तरफ से जारी किए गए बयान में यह कहा गया है कि टेस्टिंग को बढ़ाए जाने की जरूरत है ताकि ज्यादा से ज्यादा लोगों को समय रहते चिन्हित किया जा सके। covid नाइनटीन की वजह से पब्लिक ट्रांसपोर्ट से सफर नहीं करना चाह रहे हैं लोग। covid नाइनटीन के मामले लगातार बढ़ते जा रहे हैं। वहीं इसी बीच सभी लोग एहतियात के तौर पर अनलॉक वन में भी पब्लिक ट्रांसपोर्ट का इस्तेमाल करने से बचते दिखाई दे रहे हैं, जिसकी वजह से सार्वजनिक वाहन मालिकों को काफी ज्यादा नुकसान का सामना भी करना पड़ रहा है। वहीं सरकार ने सभी आम नागरिकों की चिंता को देखते हुए साइकिल पर जोर देने की अपील की है, जिसके तहत आवास एवं शहरी मामलों के मंत्रालय ने हाल ही में अपना एक बयान जारी करते हुए कहा है कि बंद की वजह से पब्लिक ट्रांसपोर्ट में नब्बे प्रतिशत तक गिरावट दर्ज की गई है। covid नाइनटीन की वजह से बढ़ रही परेशानी अभी भी लोगों के बीच दिखाई दे रही है। ऐसे में राज्यों को परिवहन से दूसरे विकल्प के बारे में सोचना जरूरी है। इसलिए सभी लोगों को यह कोशिश करनी चाहिए कि बिना पेट्रोल से चलने वाले वाहनों पर ज्यादा ध्यान दें। सिर्फ शहरी इलाके में ही नहीं बल्कि ग्रामीण इलाकों में भी साइकिल को बढ़ावा दिए जाने की जरूरत है। इतना ही नहीं, हाल ही में सरकार की तरफ से यह भी कहा गया है कि covid नाइनटीन के इस माहौल में सार्वजनिक परिवहन को पहले की तरह शुरू कर पाना एक बहुत बड़ी चुनौती साबित होने वाली है, क्योंकि आम नागरिक का पैदल चलना है या खुद की वाहन से चलना ज्यादा सही मान रहे हैं। रेल में फ्री टिकट बुक कराने वाले सांसदों पर अब Rajya sabha के सभापति वेंकैया नायडू की है नजर। अक्सर ऐसा देखने को मिलता है कि कई सांसद रेल की टिकट बेवजह फ्री में बुक करवा लेते हैं, मगर सफर करना जरूरी नहीं समझते हैं, जिसको ध्यान में रखते हुए Rajya sabha के सभापति वेंकैया नायडू ने इन मामलों पर खुद नजर बनाना शुरू कर दिया है, जिसके तहत उन्होंने कहा है कि Rajya sabha के मौजूदा सांसद और पूर्व सांसद ऐसे हैं जो ट्रेन यात्रा के नाम पर कई कई टिकट बुकिंग करवा लेते हैं और तय समय में यात्रा नहीं करते हैं, जिसके कारण Rajya sabha सचिवालय को करोड़ों रुपए का नुकसान होता है। ऐसे लोकसभा Rajya sabha सांसद भी हैं जो परिवार समेत मुफ्त रेल यात्रा की सुविधाओं का अनुचित तरीके से उपयोग कर रहे हैं। हाल ही में पश्चिम बंगाल के एक सांसद की खबर भी सामने आई थी, जिन्होंने एक महीने में तिरसठ ट्रेन में यात्रा के लिए टिकट बुक करवाई थी, मगर सिर्फ सात बार यात्रा की थी। जिसके बाद भले ही अतिरिक्त यात्रा सांसद ने नहीं की हो, मगर Rajya sabha सचिवालय को टिकट कैंसिल नहीं कराने पर पूरा पैसा जमा करना पड़ा। जिसके तहत इस व्यवस्था को दुरुस्त करने के लिए Rajya sabha की तरफ से रेल मंत्रालय को निर्देश जारी कर दिया गया है। साथ ही बुकिंग डिटेल निकाले जाने का भी आदेश दिया गया है। इतना ही नहीं, वेंकैया नायडू ने सभी सांसदों से हिदायत देते हुए ऐसा करने से बचने की अपील की है। अब यात्री बुक किए गए टिकट में भी डेट का कर सकते हैं बदलाव। सभी यात्रियों की सुविधा को ध्यान में रखते हुए Indian Railways ने नई सुविधा की शुरुआत की है, जिसके बाद अब यात्री टिकट के डेट को और आगे बढ़ा सकते हैं। रेलवे की तरफ से जारी किए गए नए नियमों के अनुसार ऑफलाइन टिकट कराने वाले passengers को यात्रा के टिकट पर डेट बढ़ाने की सुविधा दी जाएगी। इसमें यात्री अपनी सुविधा अनुसार टिकट पर आगे की डेट बढ़ा सकते हैं। बस यात्रियों को इसके लिए टिकट काउंटर पर जाना जरूरी होगा। काउंटर पहुंचते ही एक फॉर्म भरना होगा जिसमें डेट चेंज की बात लिखनी होगी, जिसके बाद टिकट पर डेट चेंज कर दिया जाएगा। हालांकि रेलवे ने अपनी तरफ से यह भी साफ कर दिया है कि डेट चेंज करवाने का काम सिर्फ यात्री एक बार ही करवा पाएंगे, एक से ज्यादा बार यह सुविधा मान्य नहीं होगी। इतना ही नहीं, टिकट कैंसिलेशन के नियमों में बदलाव करते हुए अब यात्रियों को यात्रा की तारीख से छह महीने तक काउंटर से अपना पैसा वापस लेने की सुविधा दी गई है। अनिल अंबानी से बारह सौ करोड़ रुपए लेने के लिए एस बी आई ने मांगी एन सी एल टी से मदद। भारतीय स्टेट बैंक ने अनिल अंबानी से बारह सौ करोड़ रुपए से अधिक की वसूली करने के लिए अब राष्ट्रीय कंपनी कानून न्यायाधिकरण की मदद मांगी है, क्योंकि अनिल अंबानी ने रिलायंस कम्युनिकेशन और रिलायंस इंफ्राटेल को दिए गए कर्ज के लिए निजी गारंटी दी थी। न्यायाधिकरण ने आवेदन पर सुनवाई करते हुए अंबानी को जवाब देने के लिए एक हफ्ते का समय भी दिया है। वहीं अनिल अंबानी के एक प्रवक्ता ने कहा है कि यह मामला रिलायंस कम्युनिकेशन, आरकॉम और रिलायंस इंफ्राटेल द्वारा लिए गए कॉर्पोरेशन लोन से संबंधित है और यह अंबानी का व्यक्तिगत नहीं है। बयान में यह भी कहा गया है कि आरकॉम और आर्टिफिशियल से सौ प्रतिशत मंजूरी दी गई थी और योजनाओं को स्वीकृति का इंतजार है। आपकी जानकारी के लिए आपको बता दें, अनिल अंबानी के नेतृत्व वाली रिलायंस समूह की प्रमुख कंपनी रिलायंस कम्युनिकेशन ने दो हज़ार उन्नीस की शुरुआत में दिवालियापन के लिए आवेदन कर दिया था। Facebook जल्द ही कर सकती है नए फीचर को रोल। Facebook आए दिन अपने ऐप में नए नए फीचर्स को अपने सभी यूजर के लिए रोल करती रहती है, जिसके तहत ऐसा फीचर शुरू होने जा रहा है जिससे यूजर को किसी भी विषय की जानकारी अब Facebook के माध्यम से ही मिल जाएगी। एक मीडिया रिपोर्ट के अनुसार गूगल से बराबरी करते हुए Facebook अब विकिपीडिया के साथ मिलकर एक नॉलेज बॉक्स ला रही है, जिससे यूजर को किसी भी विषय, शख्सियत, स्थान की जानकारी मिल जाएगी। यानी कि साफ तौर पर किसी भी विषय के बारे में जानकारी के लिए Facebook के सर्च बार में टाइप करने पर उसे जुड़ी विकिपीडिया की जानकारी बॉक्स में खुल जाएगी। सिर्फ जानकारी ही नहीं, अगर किसी पर्सनालिटी या जगह से जुड़ी कोई भी Facebook, Instagram पेज बनी है तो इसकी जानकारी भी आपको सर्च करते हुए देखने को मिल जाएगी। खबरों की माने तो यह बिल्कुल वैसा ही होने वाला है जैसा गूगल में कुछ भी सर्च करने पर साइड में एक छोटा सा बॉक्स आ जाता है, जिसमें आपके सर्च किए हुए टॉपिक के बारे में बुनियादी जानकारी मिल जाती है, जिसे गूगल का नॉलेज पैनल भी कहा जाता है। छह महीने में अब छात्रों को पूरा करना होगा आठ महीने का सिलेबस। उच्च शिक्षा विभाग के सरकारी कॉलेज में प्रवेश की प्रक्रिया जुलाई के अंत महीने से शुरू करवा दी जाएगी और अगस्त में समाप्त कर दी जाएगी। वहीं एक सितंबर से नए शैक्षणिक सत्र दो हज़ार बीस इक्कीस को शुरू किए जाने की खबर भी सुनने में आ रही है, जिसको ध्यान में रखते हुए सभी छात्रों को छह महीने में कोर्स पूरा करने की बात कही गई है। इससे पहले सभी छात्रों को आठ महीने का समय सिलेबस पूरा करने के लिए दिया जाता था। वहीं उच्च शिक्षा विभाग ने यह भी साफ कर दिया है कि सिलेबस में कटौती नहीं की जाएगी। कॉलेज को अतिरिक्त कक्षाएं लगाकर सिलेबस अपना पूरा करना होगा। सिर्फ छह महीने में आठ महीने का सिलेबस पूरा करना न केवल विद्यार्थियों के लिए चुनौतीपूर्ण रहेगा, बल्कि प्रोफेसर के लिए भी यह काम बहुत मुश्किल साबित होने वाला है। हर साल मई में कॉलेज में प्रवेश की प्रक्रिया शुरू कर दी जाती थी और अगस्त तक यह प्रक्रिया चल रही होती थी और इससे कक्षाएं संचालित होने शुरू हो जाती थी। मगर इस बार बंद की वजह से पूरे सत्र में उलटफेर देखने को मिला है। covid नाइनटीन के नाम पर राजनीति एक बार फिर से हुई शुरू। covid नाइनटीन के नाम पर राजनीति बीते कुछ दिनों से लगातार देखने को मिल रही है, जहां कांग्रेस बार बार प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से सवाल जवाब तलब कर रहा है। इसी क्रम में बीते दिन कांग्रेस के पूर्व अध्यक्ष राहुल गांधी ने covid नाइनटीन के बढ़ते संक्रमण के मामलों को ध्यान में रखते हुए नरेंद्र मोदी सरकार के खिलाफ खूब बयानबाजी की है। राहुल गांधी ने अपने ट्विटर अकाउंट पर ट्वीट करते हुए लिखा है कि भारत का एक गलत रेस जीतने के लिए मजबूती से आगे बढ़ना बेहद ही चिंताजनक है। covid नाइनटीन का लगातार बढ़ता स्तर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के अहंकार और अक्षमता के मिश्रण का परिणाम है। इतना ही नहीं, उन्होंने covid नाइनटीन के मामले में हो रही वृद्धि और covid नाइनटीन में संक्रमण के संदर्भ में भारत की दुनिया में चौथे स्थान पर पहुंचने से जुड़ा एक ग्राफ भी शेयर किया है। वहीं आपको बता दें, भारत में अब तेजी से covid नाइनटीन के मामले बढ़ते जा रहे हैं। बीते चौबीस घंटे में दस हजार से ज्यादा मामले सामने आए हैं, जो कि अब तक के सर्वाधिक मामले हैं, जिसको ध्यान में रखते हुए केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय की तरफ से जांच की प्रक्रिया में तेजी लाने की अपील की गई है। भारत के खिलाफ Nepal की नक्शेबाजी हुई विफल। भारत के खिलाफ कदम उठाने के क्रम में Nepal के प्रधानमंत्री के पी शर्मा ओली ने बीते दिन नक्शे का प्रस्ताव जारी किया था, जिसके बाद नेपाली जनता ने उनका विरोध करना शुरू कर दिया था। जिसके बाद जब जारी किया गया प्रस्ताव को संसद में पहुंचाया गया तो पहली बार में ही प्रस्ताव संसद में पेश नहीं हो पाया। जैसे तैसे संसद में पेश हुआ तो उस प्रस्ताव को पास नहीं किया गया। जिसके बाद अपनी इज्जत बचाने के लिए सरकार के प्रवक्ता ने कहा है कि नक्शा संशोधित करने के लिए आवश्यक साक्ष्य एकत्र नहीं किए गए हैं, इसके लिए अब एक कमेटी बनाई जाएगी जो इस मुद्दे पर जरूरी कदम उठाएगी। वहीं Nepal सरकार के प्रवक्ता युवराज ने कैबिनेट बैठक का फैसला सुनाते हुए पत्रकार सम्मेलन में अपनी प्रतिक्रिया देते हुए कहा है कि सरकार ने भारत के साथ सीमा विवाद पर ठोस प्रमाण दस्तावेज जुटाने के लिए नौ सदस्यों वाली विशेषज्ञों की एक टीम का गठन किया है, जिसका संयोजन डॉक्टर विष्णुराज को बनाया गया है। यह समिति में सीमा विशेषज्ञ, भूगोल विज्ञान, अंतर्राष्ट्रीय कानून के ज्ञाता, पुरातत्व अधिकारी आदि को शामिल किया गया है। आपको बता दें, भारत और Nepal के बीच लिपुलेख और काला पानी को लेकर बीते कई दिनों से विवाद देखने को मिल रहा है, जहां पर कुछ दिनों पहले Nepal ने अपना नया नक्शा जारी करते हुए लिपुलेख और काला पानी के अपने हिस्से में होने का दावा किया था। संजू सैमसन को है धोनी की तरह बनने की इच्छा। भारतीय टीम के पूर्व कप्तान महेंद्र सिंह धोनी वर्तमान खिलाड़ियों के लिए एक प्रेरणा से कम नहीं है। इसी का प्रमाण हाल ही में भारतीय टीम के युवा खिलाड़ी और स्टार I P L बल्लेबाज के नाम से मशहूर संजय सैमसन के बयान के बाद मिला है। एक मीडिया हाउस से बातचीत के दौरान उन्होंने बताया कि एम एस धोनी को शांत रहना और प्रेशर कंडीशन में फोकस्ड रहना यह एक ऐसी चीज है जो वो उनसे अपने खेल में शामिल करना चाहते हैं। इतना ही नहीं, उन्होंने आगे यह भी कहा कि गिलक्रिस्ट और धोनी ने विकेट कीपर की परिभाषा को ही बदल दिया है। ऑस्ट्रेलिया के पूर्व खिलाड़ी गिलक्रिस्ट और धोनी ऐसे विकेट कीपर है जिन्होंने पूरे खेल को कई बार बदला है। सिर्फ विकेट कीपर ही नहीं, महेंद्र सिंह धोनी तो एक अच्छे बल्लेबाज भी है और यह सबसे ज्यादा अहम है किसी भी खिलाड़ी के लिए कि आप मैदान में बल्ले से अपना जलवा तो दिखाते ही हैं, मगर फील्डिंग के दौरान भी आप पूरी तरीके से मैच को बदलने में अहम भूमिका निभाते हैं। आपको बता दें, संजू सैमसन फिलहाल भारतीय टीम के स्थायी खिलाड़ी नहीं बन पाए हैं, लेकिन उन्होंने कई बार टीम के अंदर बेहतरीन पारियां खेली हैं।
covid नाइनटीन जांच केंद्र की जानकारी अब गूगल की सर्च असिस्टेंट और मैप्स पर भी। गूगल सर्च इंजन ने बीते दिन covid नाइनटीन के इस माहौल में आम नागरिकों की मदद के लिए अपना हाथ आगे बढ़ाया है, जिसके तहत गूगल सर्च इंजन ने साफ तौर पर कहा है कि उसने अपनी सर्च असिस्टेंट और मैप सेवाओं पर निकटतम covid नाइनटीन जांच केंद्र का पता बताने की सुविधा शुरू कर दी है। जिसके बाद गूगल ने अपना बयान जारी करते हुए कहा है कि वह भारतीय आयुर्विज्ञान अनुसंधान परिषद के साथ काम कर रही है, जिसकी मदद से अब कोई भी उपभोक्ता ज्यादा से ज्यादा covid नाइनटीन जांच केंद्र की जानकारी उपलब्ध कर पाएंगे। कंपनी ने यह भी कहा है कि उसकी यह नई सुविधा अंग्रेजी के साथ साथ आठ भारतीय भाषाओं में उपलब्ध करवाई जाएगी, जिसके माध्यम से किसी भी भाषा के लोगों को गूगल द्वारा बताए जा रहे इंस्ट्रक्शन को समझने में परेशानी नहीं होगी। जिसके परिणाम स्वरूप गूगल ने अब हिंदी, बंगला, तेलुगु, तमिल, मलयालम, कन्नड़, मराठी और गुजराती भाषा में जांच केंद्रों का पता बताना शुरू कर दिया है। अभिनेत्री Deepika Singh Goyal की मां हुई covid नाइनटीन पॉजिटिव। दिया और बाती हम की फेम रह चुकी Deepika Singh Goyal आज हर घर में पहचानी जाती है। वहीं इसी बीच दीपिका से जुड़ी एक चौंकाने वाली खबर सामने आई है। हाल ही में उन्होंने अपना एक वीडियो जारी करते हुए उनकी मां के covid नाइनटीन प्रभावित होने की खबर साझा की है, जिसके तहत उन्होंने सोशल मीडिया पर एक वीडियो शेयर करते हुए दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल से मदद की गुहार भी लगाई है। उन्होंने कहा है कि उनकी माँ और उनके पिता दिल्ली में है और उनका टेस्ट लेडी हार्डिंग अस्पताल में कराया गया है। वहीं दीपिका ने मदद की मांग करते हुए कहा है कि उन्हें उम्मीद है कि उनके माता और पिता सरकार की तरफ से थोड़ी मदद मिलेगी। जिसके बाद दिल्ली सरकार द्वारा जारी किए गए ट्विटर हैंडल से जवाब भी आया है। इस मामले का संज्ञान दिल्ली सरकार के स्वास्थ्य विभाग ने पहले से ही शुरू कर दिया है, इस बात की पुष्टि की गई है। साथ ही विभाग ने यह भी कहा है कि आपकी बहन अनामिका जी से बातचीत चल रही है, हम आपके परिवार के जल्द से जल्द स्वस्थ होने की कामना करते हैं। ओडिशा की एक नदी से बाहर आया पाँच सौ साल पुराना गोपीनाथ मंदिर। ओडिशा के नयागढ़ जिले में पाँच सौ साल पुराने मंदिर को महानदी से बाहर आते देखा गया है। कई सालों पहले यह मंदिर इसी नदी में डूब गया था, जिसमें भगवान गोपीनाथ की प्रतिमाएं मौजूद थी, जिन्हें भगवान विष्णु का रूप भी वहां के स्थानीय लोग मानते हैं। Indian National Trust for Art and Culture Heritage को आर्कियोलॉजिकल सर्वे टीम ने इस बात की पुष्टि की है और कहा है कि उन्होंने कटक से महानदी में एक प्राचीन जनपद मंदिर की खोज की है। खबरों की माने तो इस मंदिर की ऊंचाई लगभग साठ फीट थी। वहीं मंदिर की खोज नयागढ़ के पास पद्मावती गांव के बालेश्वर के पास नदी के बीच में की गई है। जानकारों की माने तो साठ फीट लंबा यह मंदिर पंद्रहवीं शताब्दी के आखिरी में बनाया गया था और ग्यारह साल पहले भी इस तरह का मंदिर पानी से बाहर आया था। पुणे रेलवे स्टेशन पर अब रोबोट करते नजर आएंगे यात्रियों की स्क्रीनिंग। covid नाइनटीन के इस माहौल में सोशल डिस्टेंसिंग के नियमों का पालन करने की लगातार अपील की जा रही है। इसी को ध्यान में रखते हुए पुणे रेलवे स्टेशन की तरफ से एक अहम कदम उठाया गया है। बीते दिन से पुणे रेलवे स्टेशन पर रेलवे सुरक्षा बल ने covid नाइनटीन प्रभावितों से बचाव के लिए इंसान के बजाय रोबोट को covid नाइनटीन की स्क्रीनिंग का काम सौंप दिया है। खबरों की माने तो इस रोबोट का नाम कैप्टन अर्जुन रखा गया है और अब इसे रेलवे स्टेशन पर ट्रेनों से आने जाने वाले संदिग्ध covid नाइनटीन संक्रमितों की पहचान करने के लिए लगाया गया है, जिससे कि सभी संभावित संक्रमण से यात्री और कर्मचारियों की जांच करने के लिए रखा गया है। खबरों की माने तो यह robot motion sensor, pan tilt और जूम कैमरा से लेंस्ड है। यह कैमरा संदिग्ध गतिविधि और सामाजिक गतिविधि को ट्रैक करने के लिए आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस एल्गोरिथम का उपयोग करते हैं। इसमें एक इनबिल्ट सायरन और एच दो सौ चौसठ प्रोसेसर भी है, जिससे कि रिकॉर्डिंग की सुविधा भी इस रोबोट में उपलब्ध है, जिसके परिणाम स्वरूप अब स्क्रीनिंग के दौरान जिस भी व्यक्ति का तापमान ज्यादा पाया जाएगा, जिसके बाद यह सायरन खुद ब खुद बजने लगेगा। तो चलिए बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल कुछ इस प्रकार है। आपके अनुसार covid नाइनटीन के बढ़ते मामले को ध्यान में रखते हुए सरकार की तरफ से दी गई छूट में फिर से सख्ती दिखाने की जरूरत है या नहीं? अपने जवाब हमें कमेंट करके जरूर बताएं।
इसके साथ ही आज के लिए बस इतना ही। देश विदेश की तमाम बड़ी खबरों से जुड़े रहने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें। धन्यवाद।